सब को जैमसी की मैं जतिन बबर और आप देहें मसी परिवार चैनल जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं इस चैनल पे प्रभू के अलग अलग दासों की वीडियोज डालता हूं तो अगर आपको हमारा चैनल अच्छा रखता है तो आप इस चैनल को जादा से जादा सब को जैमसी की एक बर मां आप से द्वारा काऊंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब जूल करें और वीडियोज से ज़्यादा से जादा सिर्ष्व करें जैमसी की बाइबल कहती है जब इस्राइल उन्हें परमेशों के दिरिश्टी में बुरा किया तो उसने उन्हें मेधानियों के बश्च में कर दिया और वो उनके बीजों के उपर हमला करने लगा जब शैतान आपकी लाइफ में काम करता है आप सोचते हैं कि ये मेने 80,000 जमा कर लिया है अब मैं ये 80,000 से अपने जो कच्चा कमरा है जो पक्का कर लूगी और शैतान आता है एक बिमारी के साथ और आपके 80,000 की बजाये 1,60,000 आपका खा जाता है आप सोचते हैं, मैंने अपने बच्चे के लिए सारा कुछ दे दिया है मैंने बड़ी मजदूरी की है, मैंने बड़ा काम किया है मैंने घरों का काम करके, मैंने खेती करके, कैसे भी करके अपने बच्चों को बड़ा किया है और शैतान आता है और उन्ही बच्चों को नशे की लत लगा देता है तो कि शैतान हमेजा बीज के उपर हमला करता है आप सोचते हैं कि अब मैंने कुछ कर लिया है अब मैंने अपने बच्चे को फॉरण भेज दिया है और वहाँ से न्यूज आती है कि आपके बच्चे का एक्सिडेंट हो गया है तो कि शैतान बीज के उपर हमला करता है आपके बिजनस के उपर हमला करता है आपकी सिखत के उपर हमला करता है बच्चन कहता है कि जो खुदा से दूर होगा शेतान उस पे हमला करता है ये ने की परमेश्वर उस पे हमला कर रहा है परमेश्वर दुख नहीं देता आप अपने बच्चों को दुख नहीं देते हैं आपके बच्चे आपसे दूर भी हो जाए तो आपको दुख नहीं देते अलग अलग परकार के आप गलत काम करने लगते हैं, तो बाइबल में लिखा है आप परमेशों की दृष्टी में आप पापी बन जाते हैं, जब आप पापी हो जाते हैं, तो शैतान के पास अधिकार होता है, कि वो आपके बीजों के उपर हमला कर सके, और आपके उपर अट वोग बोलते एगर परमेशो जिन्दा है, तो हस्पिटलों में लोग मर क्यों रहे हैं? अगर परमेशो जिन्दा है, तो इसका एक लोता है, बेटा कैसे मर कГया? इसके यह स्वाध कर फियो भी 3 को बेटा है, इसके यह जुब हुए थी एक। पाएगा लेकिन वही ठीकाना पाएगा जो उसके छाय हुए स्थान में बैठा होगा अगर हम परमेशों से दूर है तो शेतान हमारे बीजों के पर हमला करता है वो नहीं चाहता हमारे बच्चे नशों से अजाद रहें वो नहीं चाहता हम बिमारियों से अजाद रहें वो य प्राइबल कहती है Pramishwar. जो प्रेमी Pramishwar है, जो बता है, जो आपके तरह जब एक पिता अपने बच्चे के लिए जान तक दिने के लिए आ जाता है, वो Pramishwar आपके छुटकारे का इंतजाम करता रहता है. और वो आपको छुटकारा देना चाहता है, वो आपके बीजों को नश्ट होने से बचाना चाता है जिस तरह गिदौन को उसने चुना पुराने समय में उसने मुसा को चुना मुसा पूरी इसराइली कौम को 20 लाग के करीब लोग थे पूरी इसराइली कौम को चमतकारों के दोरा उन्हें वापिस ले आया परमेशों ने गिदौन को चुना बचन कहता है कि जब परमेशों ने गिदौन को चुना तब भी इसराइली दुखी थे लूगि वो परमेशों से दूर हो चुके थे परमेशों से दूर थे तो शेतार ने बीजों पे हमला किया और इस्राइलों ने फिर परमेशों की दुहाई दी जब इस्राइली परमेशों की दुहाई दिने लगेगी पिता हमें बचा हमने पाप किया है आगे से पाप नहीं करेंगे आगे से कोई गुना नहीं करेंगे बाइबल कहती परमेशों ने गिदौन से बात की परमेशु ने कहा गिदौन आठायत में लेका यहावा ने इसराइलियों के पास एक नभी भेजा जिसने कहा इसराइल का परमेशु यहावा यो कहता है कि मैं तुमको मिस्र से ले आया और दास्तव के घर से निकाल ले आया मैंने तुमको मिस्रियों के हाथ से जितने तुम पर अंधेर करते थे सबों के हाथ से छुडाया कि उनको तुम्हारे सामने से बर्बस निकाल कर उनका देश तुम्हें दे दिया मैंने तुमसे कहा मैं तुम्हारा परमेशुर योहवा हूं एमोरी लोग जिनके देश में तुम रहते हो उनके देवताओं का भए ना मानना प्रणतु तुमने मेरा कहा नहीं माना यहवा का दूत बांज वरिक्ष के नीचे बैड़ गया जो ओप्रा में अभी एजर अभी एजरी ओ योवाश का था और उसका पुत्र गिदौन एक दाखरस के कुंड में गेहूं इसलिए जाड रहा था कि उसे मिधानियों से छुपा रखे यहवा ने कि दूत ने दर्शन दे कर कहा गिदौन से हे शूरवीर सूर्मा यहवा तेरे संग है गिदौन ने उससे कहा हे मेरे प्रभू विंती सुन यदि यहवा मेरे संग होता तो क्या हम पर ये विपत्ती पड़ती जितने अश्चरे कर्मों का वरणन हमारे पुर्खा कहकर करते थे कि यहवा हमें मिसर से छुडा नहीं लाया वो कहा रहे अब तो यहवा ने हमको त्याग दिया है और मिधानियों के हाथ में कर दिया है तब यहवा ने उस पर द्रिष्टी करके कहा अपनी इसी शक्ती पे जा तो इस्राइलियों को मिधानियों के हाथ से छुडाएगा क्या मैने तुजिन नहीं भेजा उंची अवाजे बलो हालिलुया उंची अवाजे बलो हालिलुया तो बचन कहता है कि उस दूद के सामने गिदौन ने भेंट को रखा और उस भेंट को दूद ने छुआ और वो आग बन गई और उसके बाद दूद चला गया बाइस आयत में लिखा गिदौन ने जान लिया कि वह यहवा का दूद था तब गिदौन कहने लगा हाए प्रबू यहवा मैंने तुमको यहवा के दूद को साक्षाद देख लिया है यहवा ने उससे कहा तुझे शांती मिले मत डर तु ना मरेगा तब गिदौन ने वहाँ यहवा की एक वेदी बना कर उसका नाम यहवा शालोम रखा वे आज के दिन तक एबियेजरियों के ओपरा में बनी है उंची ओवाजें वलू हालेलुया बचन कहता कि इसराइलों जब परमेशों की दुहाई दी परमेशों ने फिर एक व्यक्ति को भेजा उसका नाम गिदौन था जब परमेशों ने कहा गिदौन है शूरवीर सूर्मा यहवा तरे संग है कि तू जाकर अब इसराइलों को मिधानियों के हाथ से छुड़ाएगा और उसने बता क्या कहा उसने कहा मेरा कुल मेरे सब परिवार में सबसे कंगाल है कहता मैं सबसे छोटा हूँ हालेलुया और उसने कहा कि मैं छोटा तो हूँ कि मेरा परिवार कहता सब मेरे कुलों में से सबसे छोटा है मतलब सादा परिवार जड़ा सारे दिश्चेदा राचो सब तो गरीब है कहिंदा और कहता मैं अपने परिवार में सबसे छोटा हूँ, कहता मैं ऐसे कैसे कर सकता वचन कहता है आपको लगता है कि मैं गरीब हूँ मैं कमजोर हूँ क्या परमिश्र मेरी आवास को सुनेंगे मेरे पास कोई पैसा नहीं है कि अब मेरी आवाज सुनी जाएगी आप जहां भी जिस कोने में बैठे हो वचन ये बात कहता है वचन कहता है कि मैंने जगत के निर्बलों को चुल लिया मैंने जगत के तुछों को चुल लिया जिनको लोगों ने रिजेक्ट कर दिया, जादपाद के नाम के उपर, गरीबी के नाम के उपर, रंग के नाम के उपर, कद के नाम के उपर, उसने कहा जो तुछ हैं, मैंने उन्हें चुल लिया, और उन्हें इतना बड़ा किया, कि जो अपने आपको कुछ समझते हैं, उन्ह शर्मिंदा करने के लिए परमेशो ने कहा क्या तुम नहीं जानते परमेशो ने जगद के निर्बलों को तुच्छों को, बिमारों को, गरीबों को चुल लिया उसने आपको चुल लिया आज आप छुटकारा देंगे भी अपने घराने में और आज लेकर भी खुदा से जाएंगे ये श्मसी के नामे समय समय के उपर परमेशोर अपने पिता वाला प्रेम हम बरजाहिर करता आया है ये परमेशोर की आत्मिक जीवन जो है ये मसीहित आप कह सकते हो आप यहावा पिता का प्रेम कह सकते हो तो यह अभी झाहिर नहीं हुआ 2000 साल पहले यह पहले से चलता आ रहा है। परमेशों ने लोगों को खड़ा किया उसने मुसा को खड़ा किया उसने गिदौन को खड़ा किया। जब-जब लोगों ने मन फिरा लिया कि ठीक है आज से हम ये काम नहीं करेंगे। आज से गुना नहीं करेंगे, आज से परमेशु के और मुडेंगे, आज से वभीचार नहीं करेंगे, आज से गलती नहीं करेंगे, आज से पाप नहीं करेंगे, आज से शराब नहीं, नशे नहीं पीएंगे, आज से परमेशु के पीछे चलेंगे, तौबा कर ली बाइबल क थो बचन कहता है कि वो किसी भी टाइम के हो। युशुमसीग के जनम के ग्यारा सूर पहले की जान के टाइम में हो। या वो आज के समय में हो। परमेश्यू ने छुटकाना देगा, यह युश्युमसी का वाइदा है। ये शाया 61, उसकी एक से तीन आयत के बारे में, ये शुमसी के बारे में लिखा है, वो प्रेमी परमिश्वर है, वो पुराने समय में भी प्रेमी परमिश्वर था, वो 1500 साल ये शुमसी के जनम के पहले भी प्रेमी था, ये शुमसी के जनम के बाद भी वो प्रेमी ये शाया 61, उसकी एक से तीन आयत, ये शाया की पुस्तव जो यूशु मसी के जनम के 700 साल पहले लिखी गई, उस नभी ने परमेश्व के बारे में लिखा, उसने कहा प्रभी योहवा का आक्ना मुझ पे है, योकि योहवा ने सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिशेक कि मुझे इसलिए भेजा कि मैं खेदित मन के लोगों को शांती दूँ, बंदियों के लिए सवतंतरता का और कैदियों के लिए छुटकारे का परचार करूं। मैंने मुसा को भेजा था, जब मिधानियों के वश्च में तुम पढ़ गए और तुमारे भीजों को नाश किया जने लगा, तो मैंने गिदाउन को भेजा था, लेकिन वचन कहता है कि अंद के दिनों में वो सिर्फ इसराइलियों के छुटकारे के लिए काम नहीं करेगा, वो पूरे जगत के छुटकारे के लिए काम करेगा, इसलिए वचन कहता है कि प्रभी इश्च मसी, इसलिए जनम उसने लिया कि अबरहम की आशिश अन्य जातियों तक पहुंचे, क्या थी अबरहम की आशिश, कि कोई दुश्मन तुम पे कबजा नहीं कर सकता, कोई शेतान सिर्फ इसराइली लोगों तक नहीं रहे, ये चुटकारा पूरे जगत तक जाए, और वचन कहता है, इसलिए प्रभी इश्च मसी ने जनम लिया, प्रमेश्वर पहले भी थे, लेकिन क्यों प्रभी इश्च मसी ने जनम लिया, एक नया धरम बनाने के लिए, नहीं, क्यों में एक बड़ी भीड, खजूर की डालियों को लिये हुए, वाइट कपड़ों को डाले हुए, हर एक कुल धर्ती की, हर एक जाती, हर एक कुल में से, हर एक लोगों में से, एक बड़ी भीड परमेश्व के सामने होगी, यानि परमेश्व बहुँ से लोगों को छुटकारा दूँगा, वो किसी भी धरम, जात रंग, रूप का क्यों ना हो जो कोई प्रभी ईशुमसी के ओपर विश्वास करेगा मैं उन्हें छुटकारा दूँगा मैं उनके बीजों को बचाऊंगा शेतान उनके बच्चों को नाशने कर पाएगा शेतान उनके शरीदों को नाशने कर पाएगा शेतान उनके जीवन को नाशने कर पाएगा उनके फाइनांस को, उनके खेदों को नाशने कर पाएगा ये परमेश्व का मकसद था इसलिए वचन कहता ही ईशुमसी ने कहा यहवा का आत्मा मुझ पे है किसके लिए धरम परिवर्तन करवाने के लिए तुपारे पैसे चीनने के लिए आप यतने पैसे यहाँ देंगे ना आज उससे जादा इस मीटिंग का खर्चा होगा आज मुझे आपके पैसों की जुरूरत नहीं है मैं आपको युशु मसी देने के लिए आया हूँ वो परमेश्वर जो फ्री आता है लेकिन बहुत अनमोल है आप 2,5,10,20,50,100 करोड देखे भी युशु को खरीद नहीं पाएंगे आप लेकिन वो फ्री आएगा आज आपके अंदर क्योंकि वो आपका परमेश्वर है वो आपका पिता है वो प्रेमी पिता है जिस तरह एक छोटी गलहरी एक छोटी चिडिया अपने अंडों के लिए जान दे दे दी है युशु मसी ने जान दे के बताया है कि वो आपसे प्रेम करता है लोग बोलते हैं ये परमेश्व हमें क्या बचाएगा जो अपने आपको बचाने सका तो मैं ये बताना चाहता हूं कि उसने जान दी उसने कहा राजा ने तू अपने मूँ से कह दे प्रभू कि तू ऐसा कोई भी बाप तूने नहीं किया कि तेरे खिला कोई सबूत नहीं है जीजस ने कहा मैं अपनी मर्जी से अपने आपको तरी हातों में सौपता हूं और तीसरे दिन अपनी मर्जी से अपनी जान को वापिस लेकर जी उठूंगा और वचन कहता है वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा आज ईशु को कुरूस पर देखना बंद कर दीजिए वो कुरूस पर नहीं है वो पिता के दाइने हाथ सरग में है अगर आख में काँखो देखो कि वो सरग खुला हुआ देखोगे और चीजस को पिता के दाइने हाथ बैठा हुआ देखोगे वो सरवशक्तिमान परमेश्व ने कुरूज से मरा हुआ परमेश्व नहीं है वो सिंदा परमेश्व जो आज लगन को छलाएगा और अंत को आखे देगा चर्च हालेलूया ईशमस ने कहा अब मेरी याशिश अब मेरा चुटकारा सिर्फ इजराईलों तक सीमित नहीं होगा मैं सारी कौम को, सारी दुनिया को मैं सब पंजाबियों को, सब हर्यानियों को, सब इंडियन्स को, सब पाकिस्तानियों को सब तुर्की वालों को, सब इंग्लेंड वालों को उन्हें डर लगता है, डर की वज़ा से बहुत काम नहीं कर पाते, फियर स्पिरिट है उनके अंदर, डिप्रेशन का आत्मा काम करता है, कैदी हैं, क्योंकि शेतान ने कैद किया हुआ है, एक लेवल से उपर नहीं जा सकते, मा अच्छी भली है, पड़ी लिकी है, वेरि नाइस वुमन, डाइवोर्स, उसकी मम्मी भी, डाइवोर्स, बेटी भी, डाइवोर्स, तोकी शेतान नहीं जाता, आप छूटें, ये कर्स है आप देखेंगे कई वार एक आप से कहीं कहीं छोटे कहीं कम लेवल के अच्छे लोगों को अच्छे पार्टनर्स मिले होते हैं लेकिन कुछ लोग संघर्ष करते हैं तोगि वो शेतान की जकडन है जो कुछ नैचुरल नहीं है जो बिमारी medical science ठीक कर दे लेकिन जब medical science काम नहीं कर पाती उसके पीछे शेतान का हाथ होता है और इश्व मसी ने क्या कहा इश्व मसी ने कहा मैं बंदियों के लिए सवतंतरता का और कैदियों के लिए छुटकारे का परचार करने के लिए आया हूं जब आप इश्व मसी को grant करेंगे अगर आज आप बोलेंगे कि प्रभी इश्व मसी तो मेरा उधार करता और मेरा परमेश्वर है आप किसी धरम को change नहीं कर रहे हैं आप धार्मिक्ता को अपने अंदर ले रहे हैं इश्व को अपने अंदर ले रहे हैं तो वचन कहता है वो आपको छुटकारा देगा दुवायत में लिखा योहवा के प्रसंद रहने के वर्ष का हमारे प्रभू के पल्टा लेने के दिन का मैं परचार करूँ और विलाब करने वालों को शान्ती दूँ बाइबल कहती वो शान्ती देने के लिए आया मैं ऐसे परिवारों को जानता हूँ जिनके बच्चों के मृत्य हो गई और वो पागल हो गए थे अपने जीवन को खतम करने के लिए तैयार थे लेकिन जब इश्व मसी उनकी जिन्दगी में आए एक नई लाइफ उनको परमेश्व ने दी है इश्व मसी ने कहा मैं विलाब करने वालों को शान्ती देना चाहता हूँ तीसरी आयत में लिखा ताकि सैयोन के विलाब करने वालों के सिर पर राख दूर करके एक सुन्दर पगडी बांधू ये आयत इश्व मसी के जनम से भी 700 साल पहले की है यानि आप लगा लोगी 2700 साल पहले का वचन मैं पढ़ रहा हूँ उसने कहा वो तुमारे सिर पर के राख को दूर कर देगा जब लोग दुखी होते थे तो अपने सिर पर राख डालते थे जबको उन्हें मर जाता था किसी देश पर कबजा होता था देश लुट जाता तो राख डालते थे परमेश्व ने कहा मैं तुमारी राख को दूर कर दूँगा और एक सुन्दर पगडी तुमें दूँगा उनका विलाब दूर करके मैं हर्ष का तेल लगाऊंगा यानि खुशी का तेल परमेश्व ने देगा उदासी हटाकर यश का ओडना उडाऊंगा जिससे वो धरम के बांजवरिक्ष और योहवा के लगाए हुए कहलाएं और जिससे उसकी महिमा प्रगठ हो ताकि आपको मालूम हो कि मेरा पिता जो स्वरग में है मुझे छुटकारा देते हुए खुश होता है मुझे आशिशी देखता हुआ खुश होता है जो मेरा परमेश्व है मुझे बलेस होता हुआ देखना चाहता है बढ़ता हुआ देखना चाहता है आप जब Jesus Christ को अपना उधार करता ग्रहन कर लेंगे मैं आपको भोशेवानी कर रहा हूँ आप दुनिया के बेस प्लेसिस पे होंगे आप दुनिया की बेस जखाहों में होंगे बेस देशों में होंगे बेस बिसनेस अला रहे होंगे बेस लाइफ जी रहे होंगे आमेन इतना उँचा लगाओगे शैतान के कानों को खोल दो आज साथ बार आमेन बोलो उँची अवास में हालेलूया हालेलूया प्रभी शुमसी आए कि वो आपको छुटकारा दे सके राख दूर करके एक सुंदर पगड़ी बान सके हर्ष का तेल लगा सके खुशी का तेल तुमारे उपर लगा सके क्रिश्चन की जितनी खिलाफत दुनिया में होती है और किसी धरम की आप जो धरम की बात करतों किसी की नहीं होती लेकिन फिर भी क्रिश्चन लोग आणनदित रहते हैं क्योंकि परमेश्वर ने फर्ष का तेल लगाया हुआ है जिसको खुदा हर्ष का तेल लगा दे उसे कोई इंसान पौन्च नहीं सकता जिसके परमेश्वर आननदित होने का तेल बखश दे मसा बख्ष दे उसे कोई मनुष्य निराश नहीं कर सकता है आपके रिष्चेदार जब आपको help करते हैं कुछ तो करते हैं नहीं 99% तो करते ही नहीं एक परसंट कर भी ज़िए तो बेश्टी करकर करते हैं ओ तू फेर आ गया ओ तू फेर आ गई पिया है यार दे दू लाख दे दो सी वेले आई तो आडेली कमोने पेस्ती करते हैं जीजस ने पता क्या कहा उसने कहा अगर तू मेरे पीछे चलेगा और मेरी सेवा करेगा उसकी सेवा बहुत मुश्किल नहीं है इश्व के बारे में परचार करना पवित्रताई में जीवन बिताना नशों से दूर रहना गंदगी से दूर रहना उसने कहा अगर तू ऐसा जीवन बिताएगा तो मैं तरी हर घटी को इश्वत के साथ पूरा करूँगा तुरे को पैसा चाहिए होगा इश्वत के साथ आएगा आश्वत चाहिए होगी इश्वत के साथ आएगी तो अपने घर में इश्वत पाएगी तो अपने काम में बरकत पाएगा तो जहां जाएगी इश्वत पाएगी जहां जाएगा इश्वत पाएगा रिसीव करो इस इश्वत को अपनी आत्मा में ये शुके नामे है हालेलुया हालेलुया इश्यमसी के जनम के बाद उसके वचन में लिखा है तू एक शादी कर सकता है इश्यमसी ने औरतों की इज़त को रिस्टोर किया क्योंकि औरत थी हवा थी जो पाप के पहली भागी बनी तो परमेश्वर ने हवा को औरत को श्रापित किया आदम को श्रापित किया धरती को श्रापित किया औरत श्रापित रही कितने साल आदम श्रापित रहा कितने साल लेकिन वचन कहता है कि वो प्रेमी परमेश्वर है और वो फिर अपने बच्चों को छुडाना भी चाहता है और परमेशोर ने बाइबल कहती है फिर एक औरत को ही जुना उसने एक ऐसी औरत को जुना जो सचमुझ की कुवारी थी नाम की कुवारी नहीं थी सचमुझ की कुवारी को जुना और पवितर आत्मा उस पे उत्रा और बाइबल कहती है उसने यिशु को जनम दिया जब यिशु को जनम दिया तो उसने जब परमेशु उसके पेट में थे तो उसने कहा परमेशु ने अपने दास्ती की दीनता के परत्रिष्टी की है वो आपके स्टेप्स को ओनर करता है जब यिशु मसी मुर्दों में से जी उठे तो पहली परचारक औरत थी उसको जनन देने वाली औरत थी यिशु मसी का साथ देने वाली फाइनाशली मिनिस्ट्री में ज़्यादा तर 90% औरते थी परमिशन ने औरतों की इज़त को restore किया फिर से उसे उंचा किया आत्मी को श्रापों से फिर से अजाद किया अब तुम माथे की पसीने की रोटी नहीं खाओगे जब तुम यिशु मसी के पास आ जाओगे वो तुमें दुखों की रोटी नहीं देगा वो तुमें आशिशित करेंगे तो वो छुटकारे को ले सकते हैं छुटकारे का प्रोसेस आपकी लाइफ में शुरू हो जाता है यह सरा मेरी लाइफ में शुरू हुआ एकदम से पहले तिन तो कुछ नहीं हुआ लेकिन एक धटका लगा और मुझे मालूम होगा इच्षुमसी कुछ कर सकते हैं यह तो बात पक्की है इतना तो एक्स्पिरियंस मिझे हो गया था वचन क्या केहता जमने जो पहला वचन बढ़ा था लेवी के घराने के पुरिष ने लेवी बंश की इसित्री से विबा किया लेवी घराने था लेवी घराने का पुरिष था लेवी घराने की ही इस्त्री से अपने कुल में ही उसने शादी की कौन सा समय चल रहा था दुखों का समय वो समय जहां पर राजा announcement पर announcement government कर रही थी कि जतने इस्राइलियों के बच्चे होंगे बेटे बेटे सब मार दिये जाए दुखी कर दिया था उसको दुखों में कारे की अइंटों की उनको मुझूरी करा करा के उनको painful life उनकी कर दी थी लेगिन अभी भी एक व्यक्ती परमेश्र के वचन पे खड़ा हुआ है कहता मैं अपने कुल को साफ रहने दूँगा मैं असी शादी नहीं करूँगा जब परमेश्र के वचन के खिलाफ हो आज जब एक व्यक्ती ईश्य मसीदे कुछ पाने में देरी होती है तो आप क्या सोचते हैं उस प्रेशर में भी क्या परमेश्र के साथ अडे हुए और खडे हुए है बाइबल के दी छुटकारा उन लोगों ने पाया है जोनों ने इश्य को कबूल किया है और फिर जब दबारा छुटकारे की जरुत पड़ती है मसी होने के बाद फिर उनी लोगों ने पाया है जो उसके वचन पे खड़े रहते हैं अड़े रहते हैं जो यह नहीं कहते है कि बहुत दुखी हो गए लिया श्राब ले गया डैनियल नहीं कहा कि लाओ जो लेके आना है मुझे दोग खाने के लिए अब कौन सा परमेश्व हमारे साथ आप बंधुआई में चले गए लेकिन दैनियल ने कहा मैं वो नहीं खाऊँगा चाहे मैं बंधुआई में हूँ मैं वो नहीं खाऊँगा जो बाइबल में मना किया हुआ है मैं आपको बता रहा हूँ यिश्व वचन भी है आप Christian हैं, उसके वचन पर खड़े रहें अड़े रहें क्योंकि छुटकारा आपके अंदर से पैदा होगा यिश्व के नाब आप Christian है ना, जर जाना भूले नहीं नई काम होता तब भी जाएं fasting रखें, प्रेयर करें शैतान को शर्मिंदा करें एक दिन आएगा जब छुटकारा आपके पास होगा और आपके पास से दूसरों के पास भी होगा त्योंकि नए लोगों के लिए भी छुटकारा है और उन लोगों के लिए भी है जो युश्व को पहले से जानते है दैनियल ने प्रेशर में ये नहीं का और ले के आओ जो ले के आना है मैं शराब भी पियूँगा दाखरस भी पियूँगा वो मीट भी खाऊंगा जब बाइबल में मना किये हुए ले के आओ परमेश्व कौन सा हमारे साथ है हमारे साथ दतों हम बंदवाई में क्यों आते वचन कहता है जब यूसुफ को जेल में डाल दिया गया उस जेल में भी उसने परमेश्व को बुकारना नहीं छोड़ा वचन कहता है कि सांकलों के साथ बंदे हुए भी उसने योहवा की महिमा की और योहवा की वचन को छोड़ा नहीं हालिलुया अगर आप क्रिश्चन हैं मैं आपको एक सलाह देता हूँ आप प्रेशर में भी हों, दुखों में भी हों इस वचन को छोड़ना नहीं एक बड़ा छुटकारा एंटर होने वाले तुम्हारी लाइफ और तुम देखोगे क्या होता है जो कि यूशु को बिश्वास करेगा, उसकी महिमा को देखेगा बाइबल कहती है आज आए नौन क्रिश्चन हों, आप जाहे क्रिश्चन हों आज अपनी लाइफ परमेश्चन को दे दीजिए और वचन पे चलना शुरू कर दीजिए क्योंकि बड़े स्टार्स हैं जो आप में से जनमने वाले हैं आप शायद अपने आपको नहीं देख पारें जो फ्यूचर में हैं, लेकिन मैं आपको देख पा रहा हूँ आप चमकने वाले हैं बहुत अजीब रितिस आप हरान होगे कि यहासा मैंने कभी सोचा नहीं था जो परमेश्चन मेरी लाइफ में कर दिया जब मैंने परमेश्चन का पीछा किया मैं कभी सपने में सोचा नहीं था मैंने लोगों को देखा है चर्च में से राशन लेते हुए सो सो रुपे के लिए तरस्ते हुए और आज फॉरण कंट्रीज में अपने घर लेते हुए वे उनको देखा है उस सेम फैमिलीज को और ऐसा नहीं कि बढ़े पैसे थे उनके पास कि वो फॉरण चलेगे चाहल, चाहे कमजोर भी हो तयारो जीजस को अपनी लाइफ देने के लिए मैंने का पीछ जेच करने के लिए जीजस का तयारो तुम्हारी फैमिली तुम्हारा विरोध कर सकती है तुम्हारे देश्चेदर तुम्हारा विरोध कर सकते है लेकि तुम्हें छुटकारा नहीं दिला सकते तुकि जब मैं मसी में आया बहुत लोगों ने मेरा विरोध किया मेरी फैमिली में पॉलिटिशन्स हैं उन्होंने विरोध किया, डॉक्टर्स हैं उन्होंने विरोध किया, रिष्टारों ने विरोध किया, मेरी फैमिली ने विरोध किया, लेकिन मैं जानता था, मुझे एकर छुटकारा चाहिए, मुझे परमेशों के साथ चलना पड़ेगा बिना डरे बिना घबराए उसके साथ चलना वो तुमें उंचा कर देगा आसमान तक आमेन उंचे वला चाहिए चर्च मैंने का आमेन उंचे वला चाहिए चर्च